आदाब हैदराबाद, इस वीडियो में मैं Monday to Friday Hyderabadi lunch या डिनर रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस रेसिपीज़ की बहुत सारी डिमांड आई थी मेरे चैनल पे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने ट्राई किया है कि बिल्कुल ऑथेंटिक जो हैदराबाद में डेली कुकिंग रेसिपीज़ होती हैं वो इस वीडियो में मैं ऐड करूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Gawar Ki Phalli और मटन का सालन बना के तैयार करेंगे, जो कि बहुत मज़ेदार होता है। इसके लिए कुकर में मैंने 400 ग्राम गोश्त ऐड किया है। इसमें ऐड करेंगे दो onion, half cup oil, taste के हिसाब से नमक, ginger garlic paste two teaspoon, half teaspoon हल्दी पाउडर और two teaspoon red chilli powder. क्योंकि ये डेली कुकिंग रेसिपीज़ है इसलिए मैंने ऑयल बिल्कुल हाथ रोक कर डाला है, आप चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं। सारे मसालों को पहले हम गोश्त के साथ अच्छे से भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और ये देखिए, जैसे ही हम इस तरह से भूनते जाएंगे गोश्त का कलर जो है वो बिल्कुल वाइट हो जाएगा। इतना हमने भूनना है। और इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी और विजिल लगा लेंगे चार से पाँच, क्योंकि ये मटन है तो बस पाँच विजिल में ही ये अच्छे से पक जाएगा। तो अब प्रेशर रिलीज़ हो गया है। अब हम स्टोव की फ्लेम ऑन कर देंगे और मटन को हल्का सा भून लेंगे पाँच से सात मिनट के लिए। इस तरह से भूनने से बहुत ही मज़ेदार फल्ली का सालन बनेगा। अब यहाँ पर मैंने ली है Gawar Ki Phalli 400 ग्राम और इसको अच्छे से तोड़ के नसें निकाल के धो लिया था और हम इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसके साथ आलू भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ फल्ली ऐड की है। फल्ली डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। बस एक से दो विजिल होने तक इसको पका लेंगे। उसके बाद में प्रेशर रिलीज होने के बाद में इसको खोल लेंगे। तो ये देखिए, Gawar Ki Phalli बहुत ही अच्छे से पक गई है और सालन हमारा तैयार है। ऑयल भी रिलीज़ हो गया है। लास्ट में थोड़ा सा कोतमीर और दो हरी मिर्ची डाल के इसको हम सर्व कर देंगे। तो इस सालन को आप रोटी और चावल दोनों के साथ में सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार Gawar Ki Phalli और मटन का सालन बनता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए अब हम नेक्स्ट सालन बना लेंगे ट्यूसडे के लिए, जो कि है चुक्के की भाजी और मटन का सालन, जो कि बहुत मज़ेदार बनता है और one of the most viewed recipe है मेरे चैनल पे। तो इसके लिए मैंने कुकर में 500 ग्राम मटन ले लिया है। इसमें ऐड करेंगे हाफ कप ऑयल, टेस्ट के हिसाब से नमक, two teaspoon ginger garlic paste, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और two teaspoon green chilli paste. क्योंकि चुक्के की भाजी का सालन जो है वो हरी मिर्ची के पेस्ट में अच्छा बनता है। अगर आप हरी मिर्ची का पेस्ट नहीं खाते तो आप सादी हरी मिर्ची ऐड कर दीजिए सात से आठ, या फिर Red Chilli Powder ऐड कर सकते हैं, लेकिन हरी मिर्ची में चुक्के की भाजी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे से सारे मसालों को मैंने गोश्त के साथ भून लिया था। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको चार से पाँच विजिल होने तक पका लेंगे। और जैसे ही प्रेशर रिलीज़ हो गया है, मैंने इसे खोल कर अच्छे से भून लिया है और ये जो प्याज दिख रही थी इसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया। अभी देखिए सालन अच्छे से भुन गया है। ये है चुक्के की भाजी के दो बड़े बंच, यानी जो बड़े वाले बंच होते हैं वो दो हैं। इसे अच्छे से मैंने तोड़ के धो लिया था और धो के कट करके छन्नी में रखा था ताकि इसका एक्सेस वाटर निकल जाए। अब हम गोश्त में भाजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब फिर से इसको हमने सिर्फ दो विजिल होने तक पका लेना है। और जैसे ही प्रेशर रिलीज़ होगा हम इसको खोलकर देख लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से भाजी और गोश्त बनकर तैयार है। स्टोव की फ्लेम हाई कर लीजिए और हाई करके इसको दो से तीन मिनट के लिए भून लीजिए ताकि सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए बहुत ही मज़ेदार चुके की भाजी का गोश्त बनता है और इसका मटन तो बहुत टेस्टी लगता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। इसको और चावल दोनों के साथ में सर्व कर सकते हैं। नेक्स्ट रेसिपी है हैदराबादियों का फेवरेट आलू टमाटर और गोश्त का शेरवा। ये वैसे तो सारे रेसिपीज़ ही फेवरेट है, तो ये जो है शेरवा काफ़ी पसंद किया जाता है हैदराबाद में। इसके लिए मैंने ऑयल गरम कर लिया है कुकर में हाफ कप। इसमें तीन मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक स्लाइस करके ऐड कर लिया था। इसके गुलाबी होने तक अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। अब जैसे ही प्याज अच्छे से भुन गई है, इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून Ginger garlic का पेस्ट और उसको भी बहुत अच्छे से भून लेंगे। साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और red chilli powder one tablespoon और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को। अब हम इसमें गोश्त ऐड करेंगे 400 ग्राम और इसको हमने हाई फ्लेम पर गोश्त को भूनना है। जो हैदराबादी शेरवा होता है वो इस तरह से भून भून के बनाया जाता है। जो आप रेसिपीज़ देखते हैं जिसमें कुकर में सारी चीज़ें डालकर चढ़ा दी जाती हैं वो नए ज़माने की उपज है, लेकिन जैसे पुराने वक्तों में शेरवा बनाया जाता है वो इसकी असली रेसिपी ये है जिसमें गोश्त और प्याज को पहले भून के फिर पानी डाला जाता है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आपको यकीन हो जाएगा। तो जैसे ही गोश्त और प्याज अच्छे से भुन गए थे, इसमें एक कप पानी ऐड कर दिया मैंने। इसके ऊपर इस तरह से सिर्फ टमाटर ऐड करना है, मिक्स नहीं करना है। और इसको हम प्रेशर कुक कर लेंगे चार से पाँच विजिल होने तक। और जैसे ही प्रेशर रिलीज़ होगा हम इसको खोल कर अच्छे से भून लेंगे। और ये जो प्याज और टमाटर दिख रहे हैं इसे हमने बिल्कुल मैश कर देना है। जैसे ही ऑयल रिलीज़ होता है और प्याज अच्छे से भुन जाती है, इसमें हम ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के आलू जिसे हमने इस तरह से चौकोर में कट कर लिया है। और आलू डाल के हमने इसको बस ढककर पकाना है, गलाने की ज़रूरत नहीं है, प्रेशर देना नहीं है। और जैसे ही आलू 60 टू 70 परसेंट पक जाएंगे हमने इसको खोलकर फिर से भून लेना है। और अब हम इसमें खट्टा ऐड करेंगे। तो पहले ही मैंने हैंडफुल इमली भिगा ली थी, इसका खट्टा निकाल के ऐड कर देंगे। तो जो हैदराबादी लोग नहीं है और खट्टा नहीं ऐड करते वो स्किप कर सकते हैं, लेकिन प्योर हैदराबादी लोगों को खट्टा शेरवा ही पसंद आता है। तो ये देखिए खट्टा मैंने ऐड कर दिया है। अब स्टोव की फ्लेम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए, और फिर इसके बाद में स्टोव की फ्लेम लो करके पाँच मिनट के लिए इसको हम दम पर पका लेंगे। तो ये देखिए पका लिया है मैंने शेरवा, बहुत ही मज़ेदार शेरवा बनता है। लास्ट में हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई कोतमीर और कटे हुए हरी मिर्ची ऐड करके सर्व कर देंगे। हैदराबाद में बहुत ही शौक से ये शेरवा खाया जाता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए आपको। अब हम थर्सडे की रेसिपी बना लेंगे जो कि है तुरई गोश्त, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनता है और बनाना बहुत ही आसान है। तो तुरई गोश्त बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुकर में ऐड किया है 400 ग्राम गोश्त। इसमें ऐड करेंगे ऑयल हाफ कप और दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज।
टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे, two teaspoon ginger garlic paste, half teaspoon हल्दी पाउडर और two teaspoon red chilli powder. सारे मसालों को पहले गोश्त में हम अच्छे से भून लेंगे। तो जैसे मैंने कहा, भून कर बनाने का प्रोसेस जो है वो पुराने वक्तों की रेसिपीज़ में होता है। अगर आप सारी चीज़ें एक साथ डाल के ऐसे कुकर लगा देंगे तो उतना टेस्टी नहीं बनेगा। तो जैसे ही मैंने इसको भून लिया था, इसमें हम पानी ऐड करके प्रेशर कुक कर लेंगे बस चार से पाँच विजिल होने तक। और जैसे ही प्रेशर रिलीज़ हो गया था, मैंने इसे फिर से खोल लिया है और हाई फ्लेम पर हमने इसको एक पाँच मिनट के लिए भून लेना है। और देखिए गोश्त बिल्कुल तैयार हो गया है। इसमें हम ऐड कर देंगे आधा किलो तुरई। और तुरई हमेशा आपने चख के ही छील के काटनी है, अगर कड़वी हो तो फेंक देनी है, फिर वो जहरीली हो जाती है अगर कड़वी हो तो, इसलिए ज़रूरी है चखना। अब हम इसको इस तरह से गोश्त में अच्छे से मिक्स कर देंगे तुरई को और ढक कर पका लेंगे। इसको हमने प्रेशर नहीं देना है, अगर आप प्रेशर दे देंगे तो तुरई बहुत ज़्यादा गल जाएगी, क्योंकि तुरई जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट वेजिटेबल होती है। और जैसे ही तुरई 80 परसेंट पक जाए, स्टोव की फ्लेम बंद कर दीजिए, क्योंकि बाकी की कुकिंग इसमें ऐसे ही हो जाएगी। तो लास्ट में इसमें थोड़ी सी कटी हुई कोथमीर और हरी मिर्ची ऐड करेंगे। और ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सा सालन तैयार होता है तुरई गोश्त का, और इसका गोश्त बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये सालन भी आप रोटी और चावल दोनों के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो नेक्स्ट फ्राइडे की रेसिपी है हैदराबादी खट्टी दाल, क्योंकि हैदराबादियों को खट्टी दाल बहुत पसंद होती है फ्राइडे के दिन। तो चलिए हम भी फ्राइडे के लिए खट्टी दाल बना लेते हैं।
खट्टी दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम मसूर की दाल को धोकर कुकर में ऐड कर लिया है। हैदराबादियों को मसूर की खट्टी दाल ही ज़्यादातर पसंद आती है। इसे भिगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे कुकर में बना रहे हैं तो बहुत जल्दी गल जाएगी। तो इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून Ginger garlic का पेस्ट, टेस्ट के हिसाब से नमक, हाफ टी स्पून हल्दी powder, two teaspoon red chilli powder, पाँच छः हरी मिर्ची और तीन टमाटर जिसे मैंने हाफ कट कर लिया है। अब हम इसको प्रेशर कुक कर लेंगे क्योंकि ये मसूर की दाल है तो बहुत जल्दी गल जाएगी। तो एक कप पानी ऐड कर लीजिए और इसको तीन से चार विजिल होने तक पका लीजिए और प्रेशर रिलीज़ होने के बाद इसको हम खोल कर देख लेंगे। यहाँ पर मैंने खट्टी दाल में ऐड करने के लिए इमली भिगा के रखी है हैंडफुल। अब हम इसका खट्टा निकाल लेंगे इस तरह से मैश करके। और यहाँ देखिए दाल अच्छे से गल गई है। चार पाँच विजिल के बाद में मैंने इसे खोल लिया है और अच्छे से इसको हम घोट लेंगे या मैश कर लेंगे इस तरह से। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। दाल गलाते वक्त मैंने नमक ऐड नहीं किया था। अब जो हमने खट्टा निकाल के रखा है वो ऐड करेंगे और थोड़ा सा करी लीफ ऐड करके इसको दो से तीन बॉयल आने तक अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए दाल अच्छे से पक गई है, इसमें बॉयल आ गए हैं तीन। तो अब हम इसको बघार लेंगे। तो बघारने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप ऑयल गर्म किया है। इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून ज़ीरा, पाँच छः लहसुन की कलियाँ, दो ड्राई Red chillies और अच्छे से क्रैकल कर लेंगे बघार को। बघार रेडी है तो इसे नीचे रख देंगे और इसमें गर्मा गर्म दाल ऐड कर देंगे और फौरी इसको ढक देना है ताकि सारे जो फ्लेवर्स है इसमें सील हो जाए।
और दो से तीन मिनट के बाद हम इसको खोल कर इसमें ऐड करेंगे कटी हुई कोथमीर और गर्मा गर्म चावलों के साथ में सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार खट्टी दाल बनकर तैयार होती है। ज़रूर ट्राई कीजिए, इसे आप पापड़ या तले हुए गोश्त के साथ सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी Monday to Friday Hyderabadi recipes पसंद आई होंगी। पसंद आई तो रेसिपीज़ को लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको hyderabadi recipes पसंद है और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। और कैसे रेसिपीज़ आप देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thanks for watching.